हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ भंडारे वाले आलू की रेसिपी। तो ये जो रेसिपी आज मैं लाई हूँ, इससे आपकी भंडारे वाली आलू की सब्ज़ी परफेक्ट बनेगी और सिर्फ 10 मिनट में। तो इसके लिए दो चीज़ें मेन होती हैं जो मैं आगे आपको रेसिपी में बताऊंगी। उनके बिना भंडारे वाली आलू की सब्ज़ी में टेस्ट भंडारे वाली सब्ज़ी का नहीं आएगा, सिंपल आलू टमाटर का आएगा। तो आप ध्यान दीजिएगा, रेसिपी को पूरी देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लेते हैं उबले हुए आलू। दो टमाटर ले लिए मैंने मीडियम साइज़ के। तो हम दो कटोरी सब्जी बना रहे हैं, उस हिसाब से मैंने ये टमाटर लिए हैं और आलू लिए हैं। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ज़्यादा सामान लीजिएगा। तो ये टमाटर अब मैंने काट लिए मोटे मोटे पीस में और इन्हें अच्छे से पीस कर इनका पेस्ट बना लूँगी। ये अब हमारा पेस्ट बन गया है, ये टमाटर का पेस्ट हो गया है। तो अब ये मैंने लिए कसूरी मेथी और दही, ये दो चीज़ें मेन होती हैं इसमें जो ज़रूरी होती हैं सब्जी में। तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में मैं सरसों का तेल चढ़ा लूँगी। अब इस तेल को अच्छे से पका लेंगे और जब ये तेल पक जाएगा तो इसमें हम अब जीरा छोड़ देंगे। अब जीरा हमारा अच्छे से चटक जाएगा तो उसमें एक साबुत लाल मिर्च और तेज पत्ता छोड़ दिया मैंने। अब इसमें टमाटर की प्यूरी ऐड कर दी। इसको चलाते हुए अब हम इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। मसाले आप अपनी सब्जी की क्वांटिटी के हिसाब से ऐड कीजिएगा। इसमें मैंने नमक, धनिया पाउडर और हल्दी डाली है सबसे पहले और इसे अच्छे से चला दिया है। अब इसमें हम लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे कलर के लिए। अगर आप तीखी खाना चाहते हैं तो इसमें आप हरी मिर्च और लाल मिर्च तीखी वाली भी डाल सकते हैं। अब जब तक हमारा मसाला पक रहा है तब तक हम अपने आलू को फोड़ लेंगे। देखिए आलू को चाकू से नहीं काटना है, इस तरीके से मोटे-मोटे पीस में हाथ से फोड़ लेना है और इसके मोटे-मोटे पीस दिखने चाहिए जैसे कि भंडारे वाले आलू की सब्जी में होते हैं। आप लोगों ने खाई होगी तो उसमें मोटे-मोटे पीस दिखते हैं, उसी तरीके से हमें फोड़ लेने हैं। अब ये देखिए हमारे मसाले ने चिकनाई छोड़ दी है तो हम अब इसमें कसूरी मेथी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। कसूरी मेथी के बिना सब्जी में टेस्ट अधूरा रहता है, इसमें भंडारे वाला टेस्ट नहीं आएगा। तो कसूरी मेथी ज़रूर डालिएगा, एक कसूरी मेथी और दूसरी दही, ये दो चीज़ें ही इसको भंडारे वाले आलू का टेस्ट देती हैं, नहीं तो ये नॉर्मल आलू टमाटर जैसे लगेंगे। तो ये देखिए अच्छे से पक गई है। अब इसमें हम दही ऐड कर देंगे। दही ऐड करने के बाद आपको चलाते रहना है, एक मिनट के लिए भी छोड़ना नहीं है, नहीं तो हमारी दही फट जाएगी और मसाला सारा ख़राब हो जाएगा। तो जब दही हमारी चलाते चलाते अच्छा पक जाएगी और उसमें उबाला जाएगा तब हम इसमें आलू ऐड कर देंगे।
तो ये देखिए, ये अब इसमें उबाल आ गया है। तो अब इसमें हम आलू छोड़ देंगे। अब आलू को चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हमारे आलू अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो अब हम सबसे लास्ट में इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग। तो ये मैंने हींग ऐड कर दी है। हींग मैं सबसे लास्ट में इसलिए डालती हूँ क्योंकि हींग का फ्लेवर लास्ट में डालने से बहुत अच्छा आता है। तो अब चलाते हुए अच्छे से सब सारा सामान हम मिक्स कर देंगे। और ये देखिए, अब इसमें सबसे लास्ट में हम पानी ऐड करेंगे। तो पानी बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है, पानी इतना ऐड करना है कि हमारी सब्ज़ी थोड़ी गाढ़ी सी बन जाए। अब पानी डालने के बाद इसे सात आठ मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे। इसे बहुत ज़्यादा टाइम पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आलू हमारे उबले हुए हैं। बस इतना पकाना है कि हमारी सब्ज़ी गाढ़ी अच्छी बन जाए और आलूओं में अच्छे से मसाला भर जाए। तो ये देखिए, ये हमने सब्ज़ी पकने के लिए छोड़ दी है। अब ये देखिए, हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है। तो सबसे लास्ट में इसमें गरम मसाला ऐड करना है। गरम मसाला ऐड करने के बाद तुरंत इसे ढक दीजिए। गरम मसाला ऐड करने के बाद ढकते इसलिए ताकि गरम मसाले की खुशबू बाहर ना निकले। अब हमारी सब्ज़ी तैयार है। तो सबसे लास्ट में हमने इसमें हरा धनिया डाल दिया है ऊपर से। तो देखिए, हमारी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही परफेक्ट बनी है। खुशबू इसमें बिल्कुल हलवाई जैसी आ रही है और बिल्कुल भंडारे वाला टेस्ट है इसमें। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके की सब्ज़ी आप लोगों ने भंडारे में खाई होगी। आज ही बनाइए अपने घर में और बच्चों को और सबको खिलाइए, ये सबको बहुत पसंद आएगी। इसके साथ आप चाहें तो दाल वाली कचौरी बना सकते हैं और चाहें तो सिंपल पूरी। दाल वाली कचौरी की रेसिपी मैंने अपनी दूसरी वीडियो में डाली हुई है, अगर आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाकर दूसरी वीडियो देख सकते हैं। अब ये देखिए, मैंने इस सब्जी के साथ पूरियाँ बना ली हैं और अब मैं डिनर के लिए ये सर्व कर दूँगी। ये देखिए, मेरे डिनर की थाली तैयार है। Thank you so much guys. आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कंमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। Thank you so much.